हिमालय के उस पार है एक मरुभूमि, आकाश में बहुत ठंड है। हाँ जी, तापमान यहाँ 35 डिग्री प्लस से 35 डिग्री माइनस तक जाती है। और यहाँ की संस्कृति, वेशभूषा, भाषा अलग है, भिन्न है। यहाँ के लोग छोटी सी अल्पसंख्यक जाति के हैं और इस कारण से एक बड़े से देश में समस्याएं भी बहुत आती हैं हमें, भाषा की, क्लाइमेट की, हर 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 लिहाज से। और ख़ासकर समस्याएं आती हैं बच्चों को शिक्षा में, क्योंकि विद्यालयों में जो पढ़ाया जाता है, जिस भाषा में पढ़ाया जाता है, वो हमारी भाषा से, हमारे वास्तविकताओं से बहुत दूर होती हैं। तो जब मैं अपनी इंजीनियरिंग कर रहा था तो मैंने शिक्षा की स्थिति को समझा, मेरा पाला पड़ा। पाला कैसे पड़ा? किन्हीं कारणवश मुझे अपनी इंजीनियरिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग का खर्चा खुद उठाना पड़ा और उसके लिए मुझे बच्चों को पढ़ाकर, कोचिंग देकर ये करना पड़ा। और करते करते मेरे शिक्षा का खर्चा तो निकला, मगर इसने मेरे जीवन को बदल डाला। मुझे पता चला कि कितने अच्छे होनहार बच्चे फेल हो जाते हैं। उन दिनों पचानवे प्रतिशत बच्चे फेल हो रहे थे दसवीं कक्षा में, जो कि एक पासपोर्ट है आगे के जीवन के लिए। और अधिकतर विद्यालयों में शून्य प्रतिशत, ज़ीरो परसेंट रिजल्ट्स आ रहे थे। और मैं समझ गया कि ये तो बच्चों का दोष हो नहीं सकता, फेल बच्चे नहीं हो रही हैं, बल्कि हमारी शिक्षा प्रणाली फेल हो रही है। तो मैंने ठान लिया कि इस देश को या लद्दाख को एक और मैकेनिकल इंजीनियर की ज़रूरत नहीं है, बल्कि ज़रूरत है इस शिक्षा प्रणाली में सुधार लाने की। तो इंजीनियरिंग ख़त्म करके मैं वापस लद्दाख गया और अपने हम ख्याल साथियों के साथ एक नया अभियान शुरू करने लगा, जिसे SECMOL या students educational and cultural movement of Ladakh कहा जाता है। और सरकारी स्कूलों में सरकार से मिलकर गांव-गांव में हमने एक अभियान छेड़ा, जिस अभियान का नाम, आ, क्योंकि ये सरकार के साथ और लोगों के साथ था और हमारी संस्था का आ, तीन पक्षीय अभियान, तो इसे हमने अलग नाम से ऑपरेशन न्यू होप, अभियान नई आशा की, इस नाम से चलाया। और विद्यालयों में देखते ही देखते परिवर्तन आने लगा। और आप देखेंगे जो प्रतिशत पाँच पर अटका हुआ था, सात सालों में बढ़ता हुआ पचपन तक पहुंचा और फिर धीरे-धीरे पचहत्तर प्रतिशत तक पहुंचा। अच्छी बात है पचहत्तर प्रतिशत के लिए, मगर जो पच्चीस प्रतिशत अभी भी नाकाम घोषित किए जा रहे हैं वो नाकाम नहीं हैं और हम उन्हें छोड़ना नहीं चाहते थे। तो उनके लिए हमने एक विशेष विद्यालय बनाया जो कि सिंधु नदी के तट पर इस मरुभूमि में है, जैसा आप देख रहे हैं। ये विद्यालय कुछ अलग सा है, अजीब सा है। पहली बात तो ये दुनिया से अलग जंगल में मंगल सा है। यहाँ पर बिजली का कोई कनेक्शन नहीं है, हर चीज़ सूर्य के ऊर्जा से होती है, बिजली, गर्मी और जितनी भी ज़रूरतें ऊर्जा की हैं सूर्य ऊर्जा से, और भवन सारे मिट्टी से बने हैं। और इस विद्यालय की विशेषता ये भी है कि जहां हम एडमिशन क्राइटेरियाज में डिस्टिंक्शन और परसेंटेज रखते हैं देश भर में, दुनिया भर में, इस विद्यालय में क्राइटेरिया है कि आप फेल हुए हों। अगर आप पास हुए हों तो आपको वेटिंग लिस्ट में रखा जा सकता है, देखा जा सकता है। तो यहाँ पर अलग तरीके से पढ़ाया भी जाता है। अगर वो हमारे तरीके से नहीं सीखते तो उस तरीके से सिखाओ जिस तरीके से वो सीखते हैं। इस विद्यालय को बच्चे एक छोटे से देश की तरह चलाते हैं और जी कर सीखते हैं अनुभव से। मिसाल के तौर पर एक छोटी सी सरकार बनाते हैं जो हर दो महीने में बदलती है, एक नेता चुना जाता है और फिर बाकी विभाग सौंपे जाते हैं और बच्चों को, तो कोई खाद्य पदार्थ का विभाग, कोई बिजली और ऊर्जा का विभाग बच्चे संभालते हैं और फिर वो दो महीने के लिए अपने लक्ष्य रखते हैं और उस पर कार्यान्वयन करते हैं और फिर उसकी रिपोर्टिंग करते हैं और इस तरह से वो जिन्हें हम कहते हैं लाइफ Skills सीखते हैं, जिसकी जीवन में ज़रूरत हो और जिनको हम किताबों से पढ़ के नहीं सीख सकते हैं, जी कर सीख सकते हैं। विज्ञान की बातें हों तो मान लीजिए जर्म थियरी या कीटाणुओं के बारे में अगर विषय हो तो उसे जीवन में प्रयोग करके, जैसे जैम बना के खाने को लंबी समय के लिए रखने के तरकीबें करके सीखते हैं। और जो जैम वो बनाते हैं एप्रिकॉट से, खुबानी से, उसको बेचते हुए वो अर्थशास्त्र सीखते हैं। और उसके लाभ से जब बच्चे भारत के दर्शन के लिए जाते हैं तो वो ज्योग्राफी सीखते हैं। और उसी तरह इस स्कूल में एक छोटे से देश की तरह इसकी अपनी एक न्यूज़पेपर पत्र, पत्रिका है, कैंपस टाइम्स, उसी तरह कैंपस रेडियो है, यहाँ तक कि अपने एक टाइम जोन भी है। तो इन सबको जैसा जीवन में वो पाएंगे आगे, उसको जीकर वो जीवन सीखते हैं। <clears throat> इनोवेशंस, नई नए आविष्कार यहाँ के जीवन का एक हिस्सा है जिसमें बच्चे भाग लेते हैं। और आविष्कार यहाँ पर आ, कुछ विषयों के इर्द गिर्द घूमते हैं, जैसे पृथ्वी, सूर्य, हिम और अग्नि। तो पृथ्वी यानी मिट्टी से ये पूरा विद्यालय बना हुआ है और मिट्टी के घर, जिसको विज्ञान का प्रयोग करते हुए फिर सूर्य के ऊर्जा से गरमाया जाता है और फिर ये साधारण सी सूर्य ऊर्जा की तकनीक से ये भवन लद्दाख के माइनस पंद्रह से बीस के सर्दियों में भी प्लस पंद्रह से बीस में रहती हैं, बिना किसी और ऊर्जा के। सूर्य ऊर्जा का प्रयोग हर चीज में होता है, लगभग पूरी ऊर्जा सूर्य से, चाहे खाना बनाने की बात हो, सर्दियों में सब्जियां उगाने की बात हो, प्रकाशित करने की बात हो भवन को, या फिर बिजली, पानी गर्म करना, नदी से पानी ऊपर उठाने की बात हो, यहाँ तक कि यहाँ के गाय भी सूर्य ऊर्जा से गर्म किए गए गोठों में रहती हैं। अब बर्फ की बात करते हैं। बर्फ काम की चीज भी है और मजे की चीज भी है। पहले मजे की चीज कहें। इस विद्यालय ने एक ऐसा तकनीक विकास किया जिससे कि आप कहीं भी एक आइस हॉकी रिंक बना सकते हैं। उससे पहले आइस हॉकी रिंक्स तालाबों में दूर दूर हुआ करते थे और जिसके कारण से सिर्फ आ, मर्द ही उसमें हिस्सा ले पाते थे, पुरुष ही, और महिलाएं ले नहीं पाती थी। तो इस विद्यालय में, विद्यालय के बाहर परिसर में ही ये रिंक बनाकर हमने महिलाओं की, लड़कियों के आइस हॉकी का प्रोत्साहन दिया और फिर नेशनल लेवल चैंपियंस एक टीम बनी। और खुशी की बात आपको बताऊं कि इस साल 2016 में पहली बार भारत की महिलाओं की ice hockey team Asia challenge cup खेलने ताइवान गई।
अभी जीते नहीं, मगर हमारा लक्ष्य है कि पाँच साल के अंदर ये कप जीतें और दस साल के अंदर भारत की टीम एशिया की महिलाओं की आइस हॉकी की चैंपियन बने। काम की बात करते हैं बर्फ की, तो हिमालय के विभिन्न क्षेत्रों में आज एक त्राही त्राही सी मची है कि पानी की कमी हो रही है, ग्लेशियर्स बर्फ पिघल रहे हैं, विश्व का तापमान बढ़ रहा है। तो हमारे इस विद्यालय में हमने अपने बच्चों के साथ एक आविष्कार पे काम किया, एक नए ऐसे तरीके से जिससे कि पानी को सर्दियों में जब उसका प्रयोग ना हो जमा दिया जाए और फिर गर्मियों में या बाहर में उसको प्रयोग किया जाए जब वो पिघले। बहुत ही साधारण सी तकनीक है। पहाड़ों में ढलान होता है, साधारण सी पाइप लें और उसमें से पानी अगर चलाएं तो नीचे आते आते पाइप में इतनी प्रेशर बनेगी कि वो एक फव्वारे के रूप में फूटने लगेगा। और फव्वारे से जब पानी माइनस बीस या माइनस तीस की हवा में फूटे तो पानी अपना लेटेंट हीट खोकर नीचे गिरते जमने लगेगी और एक कोन का आकार ले लेगी। और कोन वो आकार है जिसका क्षेत्रफल सबसे कम और परिमाण सबसे ज्यादा, अधिकतर, low surface area high volume, और इस कारण से वो पिघलता नहीं। और जब सब बर्फ पिघल जाए तो ये आइस स्तूपा जून जुलाई तक धीरे धीरे पिघलती रहती है और अपना पानी किसानों को देती रहती है। ये जो पहला पायलट आइस स्तूपा बना था, इसकी ऊंचाई चौंसठ फीट थी, जो कि Guinness book of world record में जो आइस स्ट्रक्चर का है उससे ऊपर थी, मगर हमने रजिस्टर नहीं किया क्योंकि हमारा सपना है इसे सौ फुट से ऊंचा करें। और इस पानी को प्रयोग करते हुए पाँच हजार पेड़ लगाए गए। अब एक और इसका इस्तेमाल, इसका प्रयोग आपने सुना होगा, केदारनाथ में कितना बड़ा हादसा हुआ, दुर्घटना घटी। ऐसे बहुत सारे दुर्घटनाएं हिमालय में घटने वाली हैं क्योंकि ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं और बड़े-बड़े झील बन रहे हैं, और ये जब झील फूट जाते हैं तो ऐसे बाढ़ आती है। मगर फिर साधारण सी विज्ञान को प्रयोग करते हुए इसका सोल्यूशन भी निकाला जा सकता है।
सिक्किम में एक ऐसा झील है जिसको कि एक खतरे की घंटी या एक बम घोषित किया गया है और पिछले महीने सिक्किम सरकार के न्योता पर हमारे ये विद्यालय के एक टीम वहाँ गई और बहुत ही साधारण सी विज्ञान को प्रयोग करते हुए इसको खतरे को टाला गया या टाला जा रहा है। ये बिल्कुल नई बात है हाल ही की। तो इसमें एक साधारण सी विज्ञान है, साइफन टेक्निक। साइफन वो प्रक्रिया है जिसको हम आप जानते हैं कारों से पेट्रोल चुराने के लिए, पाइप से निकाल कर नीचे रख दो तो निकलने लगता है। दुनिया भर के लोग इस तरह से इसको जानते हैं। इसी तकनीक को प्रयोग करते हुए हम ले गए करीब 500 मीटर के बड़े-बड़े पाइप याक पर लाद कर सिक्किम के उस झील पर जो कि 17,000 फुट के ऊंचाई पर है, चार दिन पैदल याक के साथ जाते हुए, और वहां पर ये साइफन का प्रक्रिया चलाया गया जिससे कि पानी निकल रहा है 150 लीटर प्रति सेकंड के दर से। ये पहला भाग है, आगे और इस पे विकास होगी। तो इस तरह से जैसा साइफन आप पेट्रोल के लिए जानते हैं, यहाँ झील से पानी निकालने के लिए काम में लाया जा रहा है। अब आप देखेंगे यहाँ पर पाइप में से बहुत पानी आ रही है, तो आपको याद आना चाहिए कि आइस स्तूपा में भी पाइप था और पानी था। तो इससे एक और नई संभावना खुल जाती है, और वो क्या है, इन झीलों में जो कि सैकड़ों के तादाद में बनती जा रहे हैं हिमालयों में, जो कि बहुत खतरनाक हो सकती हैं, इन झीलों में अगर हम ऐसे ही पाइप्स लगाएं और खतरे को टालें, मगर खतरे को टालें ही नहीं, उसका प्रयोग करें, इस्तेमाल करें, तो क्या कर सकते हैं, जैसे ही पाइप से साइफन से पानी आता है उसको एक आइस स्तूपा से जोड़ दीजिए। नीचे आइस स्तूपा दसों, बीसों, पचासों बनाएं और बनते बनते ये सब जुड़कर एक बर्फ की ऐसी ऊंची चादर बनेगी जो कि गर्मियों में पिघल ही ना पाए और सर्दियों में फिर बढ़ने लगे। यानी कि ग्लेशियर का निर्माण कृत्रिम रूप में, आर्टिफिशियल ग्लेशियर्स, हिमालय में नए ग्लेशियर्स बनने लगेंगे जो कि पिछले आइस एज दस हजार साल पहले के बाद से कभी नहीं हुई हैं। हम इसे फिर शुरू कर पाएंगे। तो ये हमारा अगला लक्ष्य है। इस पे हमने प्रयोग करना शुरू किया है लद्दाख के ऊंचे पहाड़ों में। <clears throat> आपने देखा कि ये सारे जो भी अ, समाधान है समस्याओं के, इनमें हाई स्कूल के विज्ञान से ज़्यादा कुछ नहीं है। और हाँ, आप भी कर सकते हैं, ये स्कूल कर रहा है तो आप क्यों ना करें। तो ये जो आइस स्तूपा, आर्टिफिशियल ग्लेशियर्स आपने देखा, अब ये अगले ही हफ्ते में, बल्कि इस टॉक के बाद हम इसे स्विट्जरलैंड ले जा रहे हैं। स्विट्जरलैंड में, अ, वहाँ की स्थानीय सरकार ने, अ, न्योता दिया है कि ये आइस स्तूपा की टेक्नोलॉजी उनको दी जाए और वहाँ पे भी आइस स्तूपा आर्टिफिशियल ग्लेशियर्स बनाए जाएं। तो ये शायद पहली बार होगी कि एक भारतीय टेक्नोलॉजी विदेश में जा रही हो, technology transfer towards the west. तो मैं कुछ लद्दाख के जाने माने हस्तियों से आपको परिचय कराना चाहूँगा, युवा सितारे। अ, ये हैं छेवांग रिगजिन, जो कि 27 साल के उम्र में, अ, पत्रकार बने और फिर लद्दाख के शिक्षा मंत्री बने। और ये है स्तनजिन, जो आज अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जाने माने फिल्म मेकर बन चुके हैं और इनको पुरस्कार फ्रांस में, भारत में, कनाडा में मिलते रहे हैं। और ठिनलस छोरोल, जो एक, अ, युवती हैं, अ, उद्यमी, entrepreneur, जिनकी चर्चा, अ, अंतर्राष्ट्रीय पत्रिकाओं में हो रही है और एक ने उन्हें, अ, पर्सन ऑफ द ईयर भी घोषित किया है। आप सोच सकते हैं इनमें क्या समानता है कि ये बड़े घराने के अमीर और बड़े विद्यालयों के, अ, छात्र होंगे? जी नहीं, इनकी समानता है कि ये फेल हुए थे, बुरी तरह फेल हुए थे, मगर इनमें कोई कमी नहीं थी। और ये कि ये SECMOL वैकल्पिक विद्यालय में आकर पढ़े और वहां से उन्होंने अपनी जिंदगी फिर शुरू की। तो सवाल ये उठता है, अगर आपके फेलियर्स ये कर सकते हैं तो फिर और क्या कर सकते हैं? सोचिए, ये कल्पना पर है कि क्या-क्या हासिल किया जा सकता है। क्यों ना फिर ऐसे एक यूनिवर्सिटी हो तो कितना ही, अ, हासिल किया जा सकता है। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद।
इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें।